नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel SANODIYA 91 पर। मैं हूं आपका दोस्त है वनरक्षक राजन सनोडिया। देखिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं ओल्ड क्वेश्चन पेपर, जो MP FORESTGUARD का एग्जाम हुआ है लेटेस्ट, ठीक है। तो 25 मई 2023 शिफ्ट 2 का ये क्वेश्चन पेपर है और इसमें दोस्तों हम सामान्य हिंदी के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। देखिए दोस्तों, ओल्ड क्वेश्चन पेपर लगाने से आपको ये फ़ायदा होगा कि आपको ये पता चल जाएगा कि किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, पैटर्न क्या होता है क्वेश्चन पूछने का और कौन से टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और किस लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। आपको किसी प्रकार का कोई सिलेबस, ठीक है, किसी प्रकार का कोई टॉपिक सर्च करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सबसे अच्छी चीज़ है ओल्ड क्वेश्चन पेपर लगा लो, जो लेटेस्ट एग्जाम हुए हैं आपको सब कुछ पता चल जाएगा, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। तो देखिए सामान्य हिंदी है, ठीक है, इसी प्रकार से मैं आपके लिए सामान्य विज्ञान, ठीक है, गणित, अंग्रेजी और जीके सभी जो सब्जेक्ट हैं सभी के वीडियो क्रम से क्रम से लाऊंगा, ठीक है। एक शिफ्ट के क्वेश्चन और एक सब्जेक्ट के क्वेश्चन हम एक वीडियो में कवर करेंगे। तो पहला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 81। देखो इससे आपको ये भी पता चल गया कि लास्ट में 100 नंबर का पेपर होता है MP FORESTGUARD का, तो 81 से लेकर 100 तक सामान्य हिंदी रहती है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर आप हिंदी सॉल्व करना चाहें एग्जाम में तो क्वेश्चन नंबर 81 में जाके आपको क्या करना पड़ेगा, जंप करना पड़ेगा, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर 81 है, निम्नलिखित में से यौगिक शब्द का चयन कीजिए। मतलब दोस्तों वो शब्दों के जो भेद होते हैं ना, योग, यौगिक और योगरूढ़, तीन प्रकार के जो शब्दों के भेद होते हैं, ठीक है, इनसे क्वेश्चन आते हैं। ये चीज़ आपको पता चल गया। कुल मिला के आपको वाक्य भेद, शब्द भेद, ये दोनों टॉपिक पढ़ना है, ठीक। तो ये शब्द भेद से क्वेश्चन आया हुआ है, कौन सा यौगिक शब्द का चयन कीजिए कह रहा है, ठीक। दिन, सामाजिक, दशरथ और महावीर। तो देखिए इसमें जो स-, आपका यौगिक शब्द है वो है सामाजिक, ठीक है। सामाजिक, सामाजिक शब्द कौन से शब्दों से मिलकर बना है, समाज और एक से मिलकर बना है, ठीक है। समाज इसमें क्या है, समाज इसमें आगे का शब्द है, ठीक है, और एक क्या है, इसमें बाद का शब्द है। आगे लगने वाले शब्द को क्या कहते हैं, उपसर्ग कहते हैं। पीछे लगने वाले शब्द को क्या कहते हैं, प्रत्यय कहते हैं, ठीक है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप कुछ भी जोड़ दो, कुछ भी बना दो, ठीक है, उसका कुछ ना कुछ अर्थ निकलना चाहिए, ठीक है। समाज और एक प्रत्यय लगा इसमें, इसलिए ये यौगिक शब्द है। कैसा शब्द है, यौगिक शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 82, निम्नलिखित शब्द समूहों में से कौन सा विकल्प है विदेशज शब्दों का सही उदाहरण है। तो अब देखिए ये दूसरा क्वेश्चन भी शब्द भेद से ही आया है, ठीक है। देसी शब्द होते हैं, विदेशी शब्द होते हैं, ठीक है, फारसी शब्द होते हैं, अंग्रेजी शब्द होते हैं, ठीक है, तत्सम शब्द होते हैं, तद्भव होते हैं, ठीक है, कई प्रकार के शब्द भेद होते हैं। मैं आपको टॉपिक वाइज जब पढ़ाऊंगा तो सारी चीज़ें कवर कर दूंगा, ठीक। अभी सिर्फ आप ओल्ड क्वेश्चन पेपर से ये जानने का प्रयास कीजिए कि क्वेश्चन पूछने का पैटर्न क्या रहता है और किस प्रकार के क्वेश्चन कौन-कौन से टॉपिक से पूछे जाते हैं। तो देखिए विकल्प में बोल रहा है विदेशज शब्दों का सही उदाहरण है, ठीक है।
तो खुरपा डिबिया ढांचा, ठीक है, स्कूल कॉलेज अस्पताल, कोड़ी तेंदुआ काया, पैसा मांस हुक्का। देखिए खुरपा डिबिया हच्चा, ये ये तो ऐसा लग रहा है इसको देख के कि देसी शब्द हैं, ये विदेशी से हो ही नहीं सकते हैं, ठीक है। इसके बाद स्कूल कॉलेज अस्पताल, ठीक है, ये तीनों शब्द जो हैं दोस्तों याद रखना ये विदेशी शब्द हैं। बाकी ये कौड़ी हो गया, ये हुक्का हो गया, ठीक है, ये डिबिया हो गया, ये तीन ऑप्शन जो दिख रहे हैं ये सब क्या है, ये देसी शब्दों के उदाहरण हैं, ठीक है। बाकी स्कूल कॉलेज और अस्पताल यानी कि हॉस्पिटल ये विदेशी हैं, विदेश से आए हुए शब्द हैं, ठीक है, अंग्रेजी शब्द हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तिरासी। निम्नलिखित में से शब्द युग में नाड़ी और नारी, ठीक है, नाड़ी और नारी के सही अर्थ भेद का चयन कीजिए। तो देखिए नारी मतलब तो आपको समझ में आ रहा होगा स्त्री होता है, ठीक है, लेकिन चारों ऑप्शन में स्त्री दिया हुआ है, इसलिए हमको पहले शब्द का अर्थ पता ही होना चाहिए। नाड़ी मतलब क्या होता है, आपने सुना होगा नाड़ी वैद्य होते हैं, ठीक है, नाड़ी वैद्य क्या होते हैं, जो आपके हाथ देख के क्या करते हैं, आपका इलाज करते हैं, ठीक है। तो नाड़ी मतलब क्या होता है, सिरा या नब्ज जो होती है, जिसको नब्ज कहते हैं ना, कि नब्ज देख के पता करते हैं, ठीक है, तो वही होता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आपको ये पता चल गया कि जो यानी कि शब्द युग्म है, इस टॉपिक से भी क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौरासी, लता भवन ते प्रकट भे तही अवसर दो भाई, मनु निकसे जुग बिमल विधु जलद पटल बिलगाए। उपयुक्त पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? तो सिंपल सी बात है, आपको पता है जिसमें जनु मनु इस टाइप के शब्द दिखते हैं, यहाँ मनु दिख रहा है तो उसमें उत्प्रेक्षा अलंकार होता है, ठीक है। कौन सा अलंकार होता है? उत्प्रेक्षा अलंकार होता है, मतलब अलंकार के भेद आपको पढ़ना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर पचासी है, निम्नलिखित में से किस वाक्य में विस्मयादि बोधक चिन्ह का प्रयोग किया गया है? मतलब चिन्हों के प्रकार भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो विस्मयादि बोधक चिन्ह क्या होता है, ऐसा रहता है और नीचे एक बिंदी लगी रहती है, एक सीधा डंडा के नीचे बिंदी। तो देखिए सबसे लास्ट का ऑप्शन वाह वाह फिर साइकिल चलाइए, ठीक है, इसमें विस्मयादि चिन्ह, विस्मयादि बोधक चिन्ह लगे हुए हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छियासी, वाक्य वाक्य दिया हुआ है, वह कल देर से लौटा था, शायद दफ्तर में देर तक बैठा रहा हो, निम्न में से किस काल का उदाहरण है? ठीक है, तो देखिए हेतु हेतु मत भविष्यकाल, हेतु हेतु मत भूतकाल, आसन्न भूतकाल या संभाव्य भविष्यकाल। तो देखिए वह कल देर से लौटा था, शायद दफ्तर में देर तक बैठा रहो, ऐसी संभावना के साथ कोई आदमी कह रहा है, ठीक है। और क्या कह रहा है, शायद वह दफ्तर में देर तक बैठा रहा हो, रहा हो, तो इसका सही आंसर हो जाएगा संभाव्य भविष्य काल, ठीक है। देखिए भविष्य की बात हो रही है इसमें और संभावना की बात भी हो रही है, इसलिए संभाव्य भविष्य काल है, ठीक है। तो ये वाक्य भेद जो है दोस्तों, इसको बहुत अच्छे से पढ़ेंगे हम, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
निम्नलिखित में से सामान्य वर्तकाल का, सामान्य वर्तमान काल का सही उदाहरण कौन सा है? ठीक है, तो ये इसमें लिखा हुआ है सामान्य वर्तमान काल, ठीक है, मतलब प्रेजेंट की बात हो रही है। तो सिंपल सी बात है, यदि साइकिल रहती है तो वह बाजार जाता है, ये सामान्य वर्तकाल वर्तमान काल की ही बात है। इसका ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। लेकिन बाकी ऑप्शन देखिए, वह बाजार जाता है यदि साइकिल होती, तो ये भविष्य की बात हो रही है। साइकिल रहने पर वह बाजार जाए, ये भी भविष्य की बात हो रही है। कल से बहुत, कल से वर्षा बहुत तेज हो रही है, ये भूत की बात हो रही है, ठीक है। तो सामान्य वर्तमान काल मतलब जो देखो करंट की बात होती है, ठीक है, जो चलती हुई बात है उसको हम कहते हैं सामान्य वर्तमान काल, ठीक है। यदि साइकिल रहती तो वह बाजार जाता है, बस ये सामान्य वर्तमान काल का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाक्य यदि अध्यापक आते तो बच्चे पढ़ते, निम्न में से किस काल का उदाहरण है, ठीक है। अब यहाँ पर संभा-, संभाव्य वर्तमान काल तो दिया नहीं है, ठीक है। यदि अध्यापक आते तो बच्चे पढ़ते, ठीक है, तो यहाँ पर कौन सा होगा, हेतु हेतु मध्य भूतकाल। क्यों? यदि अध्यापक आते, ठीक है, देखिए यदि अध्यापक आते हैं तो बच्चे पढ़ेंगे, ठीक है, यदि अध्यापक आते तो बच्चे पढ़ते, भूतकाल की बात है, क्योंकि देखो बच्चों ने पढ़ा ही नहीं, मतलब भूत की बात हो गई। यदि अध्यापक आ जाते तो बच्चे पढ़ लेते, ठीक है। तो यह हेतु हेतु मध्य भूतकाल है, मतलब कहीं प्रकार, कहीं किसी प्रकार की कोई चीज़ शर्त लगा दी गई कि यदि ये आते तो ये सब हो जाता, ये हो जाता तो वो हो जाता, तो वहाँ हेतु हेतु मध्य भूतकाल होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नवासी, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द द्विगु समास का सही उदाहरण है, ठीक है। तो द्विगु समास से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। द्विगु समास क्या होता है, जिसका पहला शब्द क्या हो, संख्यावाची हो, ठीक है। तो तिमाही में पहला शब्द है ती है, ठीक है, मतलब ती मतलब तीन होता है, तो ये क्या हो जाएगा, द्विगु समास हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कनिष्ठ का विलोम शब्द क्या है। विलोम शब्द से क्वेश्चन आते हैं, कनिष्ठ का विलोम शब्द याद रखना दोस्तों ज्येष्ठ होता है, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। कनिष्ठ मतलब छोटा और ज्येष्ठ मतलब बड़ा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कनिष्ठ का विलोम शब्द वरिष्ठ भी हो सकता है, इस चीज़ को भी याद रखना, लेकिन वहाँ वरिष्ठ ऑप्शन नहीं था। निम्नलिखित में से कुत्सा का विलोम शब्द क्या है। विलोम शब्द से दो क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। तो कुत्सा का विलोम शब्द क्या होता है, कुत्सा मतलब होता है दोस्तों किसी की निंदा करना, ठीक है। कुत्सा मतलब क्या होता है, किसी की निंदा करना, और इसका विलोम शब्द हो जाएगा प्रशंसा करना, ठीक है, प्रशंसा इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से असंगत बेमेल शब्द का चयन कीजिए। चमू, सेना, अज्ञ, फौज, ठीक है। तो इसमें जो अज्ञ है दोस्तों याद रखना, अज्ञ मतलब होता है, अज्ञ मतलब क्या होता है, अज्ञानी, जो कुछ नहीं जानता, ठीक है। और सर्वज्ञ मतलब क्या होता है, जो सब कुछ जानता है। और ये सेना और फौज तो आपको समझ में आ रहा है कि ये एक जैसे शब्द हैं, मेल वाले शब्द हैं, ठीक है, संगत शब्द हैं। और चमू का मतलब भी दोस्तों एक प्रकार की, एक प्रकार का संगठन ही होता है, ठीक है। तो याद रखना इसमें जो अज्ञ है, ठीक है, ये बेमेल शब्द है, ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नीचे दी गई पंक्ति में कौन सा अलंकार है। अलंकार के दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आते हैं, चाहे आप कोई भी एग्जाम दो, MP FORESTGUARD का दो, पटवारी का दो, ठीक है, अलंकार के उदाहरण से क्वेश्चन आते हैं और जिसने यहाँ बाजी मार ली तो वो हिंदी में बाजी मार लेता है, ठीक है। बाकी क्वेश्चन तो सब कर लेते हैं, लेकिन अलंकार के क्वेश्चन क्या होते हैं बहुत कम स्टूडेंट कर पाते हैं, क्योंकि बहुत सारे शिफ्टों में एग्जाम होते हैं, बहुत सारे एग्जाम्पल एग्जामिनर क्वेश्चन में ढूंढ के ठूस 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 के भर देता है, ठीक है, और ऐसे ऐसे चीज़ें भर देता है कि जो कभी हम सुनते भी नहीं हैं। यदि सिंपल उदाहरण जाते हैं तो ठीक है, और यदि टफ आ गए तो फिर हमसे नहीं बनते हैं। इसके लिए बहुत डिटेल में पढ़ेंगे हम, ठीक है, कम से कम बीस बीस तीस तीस चालीस चालीस कुछ अलंकार ऐसे हैं जिनके आपको उदाहरण याद करना होगा, ठीक है। चलिए, क्योंकि एक एक नंबर में मेरिट लिस्ट से बाहर होते हैं स्टूडेंट, ठीक है। तो बिहग बिहग फिर चहक उठे ये पुंज पुंज कल, कूजित कर उर का निकुंज चिर सुभग सुभग, ये लिखा हुआ है, ठीक है। इसमें कौन सा अलंकार है? तो इसमें बीप्सा अलंकार है। बीप्सा अलंकार पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है, ठीक है। क्या हो रहा है? फिर से प्रकाश डाला जा रहा है। बीप्सा अलंकार क्या होता है? इसका स्थायी भाव क्या होता है? घड़ा होता है। क्या होता है भाई साहब? घड़ा। बीप्सा मतलब क्या होता है? घड़ा। जो कौवा वाला देखा होगा ना, काग कन काग तन पर बैठो खा रहो तो ऐसा वाला, ठीक है, वो भी बीप्सा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से प्रयोग के आधार पर विभक्ति रहित संबोधक संबंध बोधक अव्ययों का विवेचन की, चयन कीजिए। तो देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौरानवे, निम्नलिखित में से प्रयोग के आधार पर विभक्ति रहित संबंध बोधक अव्ययों का चयन कीजिए, ठीक है। तो यहाँ लिखा हुआ है यथा पास लिए द्वारा बिना, द्वारा बिना, रहित सहित, यथा पास लिए, ठीक है, चार ऑप्शन दिए हुए हैं। तो संबंध बोधक अव्यय क्या होता है? कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपादान से संबंध के का की अधिकरण में पर संबोधन है वो, ये होता है। आपने विभक्तियां तो पढ़ी होंगी, ठीक है। तो रहित सहित आपको किसी विभक्ति में नहीं दिखती है, ठीक है। विभक्ति रहित संबंध बोचक अव्ययों का चयन करना है, ठीक है। तो याद रखना ये रहित सहित जो होते हैं ना, ये विभक्ति रहित हैं, ठीक है, इसमें विभक्ति नहीं लगती है, ठीक, इसलिए इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। बाकी ये सब क्या है? ये विभक्ति सहित हैं, ठीक है। ये था कर्ता ने कर्म को करण से संप्रदान के लिए, ठीक है, आपने सुना होगा, वही है। तो रहित सहित विभक्ति रहित संबंध बोचक अव्यय हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य कर्म कारक का सही उदाहरण है? कर्म कारक मतलब जिसमें कर्म क्या हो रहा है, हो रहा है, ठीक, वह रोटी खा रहा है, सिंपल सी बात है, खा रहा है तो खा रहा है भाई, कर्म तो हो रहा है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त व्यंजन छा किस किन दो वर्णों से मिलकर बना है? कौन से दो वर्णों से मिलकर बना है? तो का और सा से मिलकर बना है। ये तो बच्चों वाला सवाल है, ठीक है, लेकिन ये व्यंजन स्वर व्यंजन से संबंधित सवाल है, ये भी आपको अच्छे से पढ़ना होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से मुहावरा हाथ को हाथ ना सूझना, ठीक है, तो ये मुहावरे से क्वेश्चन आते हैं, हाथ को हाथ ना सूझना यानी कि दोस्तों बहुत घना अंधेरा हो जाना, ठीक है, बहुत घने अंधेरे में क्या होता है, हाथ भी हाथ को नहीं दिखता है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द द्वंद्व समास का सही उदाहरण है? द्वंद्व समास मतलब जिसमें दोनों पद प्रधान होते हैं, तो इसमें दोस्तों आपको हाथी घोड़ा, हाथी घोड़ा, हाथी घोड़ा, ठीक है, हाथी और घोड़ा, हाथी और घोड़ा, ये क्या है, द्वंद्व समास का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सा शब्द प्रतिज्ञा का पर्यायवाची शब्द नहीं है? देखिए जो यहाँ जब यदि नहीं लग गया ना, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। लेकिन यहाँ ऑप्शन बड़े बड़े सरल सरल दिए थे। प्रण, वचन, वादा, ये तीनों चीज़ तो ऐसी हैं जिसमें प्रतिज्ञा टाइप का दिख रहा है, लेकिन फुंगी ये सही आंसर होगा क्योंकि ये प्रतिज्ञा का पर्यायवाची शब्द नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन आज का भाई साहब, ठीक है, क्वेश्चन नंबर सौ है, निम्नलिखित में से कौन सा एक टा वर्ग नहीं है? अब देखिए का कलम का खा खरगोश का तो मैं आपको पढ़ाऊंगा नहीं, ठीक है, लेकिन उसके जो इंपॉर्टेंट चीज़ है जैसे का वर्ग हो गया, खा वर्ग हो गया, सब याद रहना चाहिए आपको, ठीक है। तो देखिए टा टमाटर का, ठा ठटेरे का, डा डमरू का, ढ ढक्कन का, अड़ा माड़ का, सब कुछ आ रहा है, घ घड़ी का नहीं आ रहा है, इसलिए ये किस वर्ग का है? का वर्ग का, का है। का कलम का, खा खरगोश का, ग गमले का, घ घड़ी का, इंगा, ये पांच अक्षर का जो वर्ग होता है इसको हम कहते हैं का वर्ग, ठीक है। तो यहाँ घ ये का वर्ग का है, ये टा वर्ग का नहीं है, ठीक। चलिए तो दोस्तों ये हो गए आपको आज के इस वीडियो को देखने के बाद ये पता चल गया होगा कि सामान्य हिंदी में किस लेवल के क्वेश्चन आते हैं, कौन से टॉपिक से क्वेश्चन आते हैं और हमको किस लेवल की तैयारी करना है, ठीक है। अलंकार हो गया, वाक्य भेद हो गए, शब्द भेद हो गए, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इनको बहुत अच्छे से पढ़ना है। साथ में एक एक टॉपिक, एक एक क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट रहता है, क्योंकि हिंदी एक ऐसा टॉपिक है दोस्तों, हिंदी एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें सभी स्टूडेंट वो क्या करते हैं, स्कोर करते हैं, ठीक है। लेकिन आपको स्कोर एवरेज नहीं लाना है, यहाँ पर स्कोर आपको थोड़ा ज़्यादा लाना है। जैसे बीस नंबर है तो बीस में से कम से कम आपका स्कोर हो सके तो अठारह उन्नीस नंबर ही आना चाहिए, ठीक है। इससे कम यदि आप पंद्रह क्वेश्चन करके आ रहे हैं, मतलब आपने एवरेज क्वेश्चन करके आए और आप बाकी स्टूडेंटों की तरह की तरह आपकी परफॉर्मेंस रहेगी, ठीक है। तो आपकी सभी स्टूडेंट की तरह परफॉर्मेंस रहेगी तो फिर मेरिट में आपका नाम कैसे आएगा, ठीक है। इसलिए आपको क्या करना है, एक्स्ट्राऑर्डिनरी मेहनत करना है, ठीक है। सेल्फ स्टडी भी करना है। जितना ज़्यादा अभी से स्टार्ट कर दोगे मेहनत, आपको भविष्य में उतना ही ज़्यादा फायदा होगा। Thank you, जय हिंद, जय भारत।